नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर हमारे चैनल चुनाव की चर्चा में बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश से बड़ी खबर आ रही है। उत्तर प्रदेश के सरकार के मंत्री ओम प्रकाश राजभर ने अपने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। आपको बता दें कि ओम प्रकाश राजभर का उत्तर प्रदेश सरकार से काफ़ी दिनों से मतभेद हो रहा था और काफ़ी दिनों से मनमुटाव था। आखिरकार ओम प्रकाश राजभर ने अपने मंत्री पद से इस्तीफा भी दे दिया। पत्रकार के पूछे जाने पर ओम प्रकाश राजभर ने कहा कि वे भाजपा के साथ अब नहीं हैं और न उनका कोई लेन देन है। हालांकि उनका इस्तीफा अभी भी स्वीकार नहीं किया गया है। ओम प्रकाश राजभर कहते हैं कि उन्होंने तेरह तारीख को ही अपने पद से रिजाइन दे दिया था, लेकिन अभी तक उसे स्वीकार नहीं किया गया। उत्तर प्रदेश से यह बड़ी खबर है। पूर्व मंत्री ओम प्रकाश राजभर ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। ओम प्रकाश राजभर योगी सरकार में मंत्री रहे और वे अब नई पार्टी बना चुके हैं और वे 2019 लोकसभा में अपने प्रत्याशी भी लड़ा रहे हैं। काफ़ी दिनों से भाजपा और ओम प्रकाश राजभर का विवाद होता रहा है, जिसके कारण ओम प्रकाश राजभर ने आखिरकार अपने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया, लेकिन अभी भी उनका इस्तीफा स्वीकार नहीं किया गया है। ओम प्रकाश राजभर उत्तर प्रदेश के बड़े नेता के तौर पर जाने जाते हैं। राजभर के सबसे बड़े नेता हैं ओम प्रकाश राजभर और वे 2019 लोकसभा में अपने प्रत्याशी भी चुनाव मैदान में उतार चुके हैं। ओम प्रकाश राजभर ने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है, इससे भाजपा को तगड़ा झटका लगा है। तो ये रहा दोस्तों, उत्तर प्रदेश से ओम प्रकाश राजभर ने अपने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।